तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा Gadar 2 movie की कहानी को। तो बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं 1947 के टाइम को। ये वो टाइम था जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच पार्टीशन हो रहा था। इस पार्टीशन में लाखों लोग मारे गए थे। उसी दौरान तारा सिंह और सकीना आपस में मिलते हैं। तारा सिंह सकीना को दंगाइयों से बचाता है और फिर दोनों की शादी हो जाती है। इनका एक चरणजीत नाम का बेटा भी होता है। सकीना अपनी फैमिली को मिलने पाकिस्तान जाती है और सकीना के पिता अशरफ अली उसे वापस हिंदुस्तान जाने से मना कर देते हैं। इसीलिए तारा सिंह पाकिस्तान जाने के लिए वीज़ा अप्लाई करता है, लेकिन उसका वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है। तारा सिंह फिर भी पाकिस्तान इलीगल तरीके से चला जाता है और सकीना को लेकर हिंदुस्तान वापस आ जाता है। तो ये थी पिछले पार्ट की स्टोरी। सकीना के हिंदुस्तान वापस जाने के बाद Gadar 2 की कहानी शुरू होती है। मूवी में दिखाया जाता है कि अशरफ अली को पाकिस्तान में गद्दार करार दे दिया गया था और उस पर कोर्ट में केस भी चलाया जाता है। इसके बाद हमें मेजर हामिद इकबाल के बारे में बताया जाता है, जिसके 40 फौजियों को तारा सिंह ने सकीना को हिंदुस्तान लाते वक्त मार डाला था। हामिद इकबाल को हिंदुस्तान और हिंदुओं से बहुत नफरत थी, क्योंकि पार्टीशन के दौरान दंगाइयों ने उसके परिवार को मार दिया था। मेजर हामिद इकबाल अपने परिवार की मौत का बदला पार्टीशन के दौरान कुछ हिंदुओं से लेने की सोचता है। उसे एक हिंदू परिवार मिलता है जिन्हें दंगाई मारने वाले थे। हिंदू पंडित हामिद इकबाल से उसे छोड़ देने को कहता है, पर हामिद इकबाल उस पंडित को कहता है कि तुम्हारे लोगों ने मेरे परिवार को दिल्ली में मार दिया है, क्योंकि वो तुम्हारा मुल्क था, ये मेरा मुल्क है और अब मैं तुम्हें मारूंगा। पंडित कहता है कि ये मेरा भी मुल्क है, वो कई पीढ़ियों से पाकिस्तान में रह रहे थे। हामिद इकबाल पंडित के सामने भगवद गीता और कुरान रखता है। हामिद इकबाल पंडित को एक किताब चुनने को कहता है। पंडित भगवद गीता के सामने सर झुकाता है और हामिद इकबाल पंडित का सर काट देता है। ये साल था उन्नीस सौ चौवन। हामिद इकबाल पाकिस्तानी मिलिट्री हेडक्वार्टर में अशरफ अली को गद्दार कहते हुए उसे मौत की सजा देने को कहता है। पाकिस्तानी आर्मी ऐसा ही करती है और अशरफ अली को कुछ टाइम बाद फांसी दे दी जाती है। हामिद इकबाल अब भी तारा सिंह को मारना चाहता था ताकि वो अपने 40 फौजियों की मौत का बदला ले सके। बस दिक्कत ये थी कि तारा सिंह उसकी पहुंच से बहुत दूर हिंदुस्तान में था। अब इस घटना के 17 साल बाद 1971 में इंडियन आर्मी कैंट पठानकोट में तारा सिंह अपने ट्रक्स लेकर आता है। तारा सिंह वहां कर्नल देवेंद्र रावत से मिलता है। देवेंद्र रावत तारा सिंह को बताते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान में किसी भी वक्त जंग छिड़ सकती है, इसीलिए उन्हें बैकअप के तौर पर तारा सिंह के ट्रक यूनियन से 50 ट्रकों की जरूरत होगी। तारा सिंह कहता है कि उसके ट्रक रेडी हैं, आप किसी भी वक्त उन्हें मंगवा सकते हैं। देवेंद्र रावत तारा सिंह को बताते हैं कि उसके ससुराल से उसके लिए किन्नू आए हैं। तारा सिंह वो किन्नू लेकर सकीना को देता है और इसके बाद तारा सिंह और सकीना एक गाना गाते हैं। तारा सिंह को पता चलता है कि उसका बेटा चरणजीत सिंह, जिसका निकनेम जीत भी है, वो कई दिनों से कॉलेज नहीं गया है और पास ही की एक ड्रामा कंपनी में एक्टिंग करता है। तारा सिंह चाहता था कि उसका बेटा पढ़ाई करे और एक आर्मी ऑफिसर बने, पर जीत को एक्टिंग करने का शौक था। तारा सिंह जीत के एक्टर बनने के सपने के बिल्कुल खिलाफ था, इसीलिए तारा सिंह जीत को ड्रामा कंपनी से अपने घर वापस लाता है और उसे बहुत डांटता है। तारा जीत को कमरे में बंद करता है और उसे पढ़ने को कहता है। तारा सकीना को कहता है कि वो जीत की एडमिशन चंडीगढ़ के एक कॉलेज में करवाएगा ताकि वो अच्छे से पढ़ लिख सके। तारा सकीना को जीत को तब तक खाना ना देने को कहता है जब तक वो पढ़ाई कंप्लीट ना कर ले, लेकिन सकीना जीत को खाना दे देती है।
बातों ही बातों में जीत हामिद इकबाल का जिक्र करता है। वो कहता है कि हामिद इकबाल ने मेरे नाना को फांसी लगवाई थी और फिर इस गम में उसकी नानी की भी मौत हो गई थी। सकीना उसे इन बातों को भुला देने को कहती है। तभी तारा सिंह भी घर आ जाता है और जीत पढ़ाई करने का नाटक करने लगता है। तारा सिंह सकीना को बताता है कि इंडिया पाकिस्तान में किसी भी वक्त जंग छिड़ सकती है। तारा सिंह जीत को देखता है और उसे पढ़ाई करता देख काफी खुश होता है। जीत तारा से कहता है कि वो इसी तरह पढ़ाई करेगा, बस मुझे एक मोटरसाइकिल दिलवा दो क्योंकि उसके सभी दोस्तों के पास बाइक है। तारा सिंह कहता है कि वो उसे बाइक दिलवाएगा, पर इसके लिए उसे क्लास में फर्स्ट आना होगा। जीत ये सुनकर गुस्सा हो जाता है और वहां से जाने लगता है। तारा सिंह देखता है कि जीत अपनी किताबों की जगह एक फिल्मी किताब पढ़ रहा था। ये देखकर तारा को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि जीत अब चंडीगढ़ जाएगा और वहां पर अच्छे से पढ़ाई करेगा। जीत कहता है कि वो चंडीगढ़ नहीं जाना चाहता, बल्कि वो मुंबई जाकर एक एक्टर बनना चाहता है। ये सुनकर तारा सिंह उसे एक थप्पड़ मारता है और ये देखकर तारा सिंह की फैमिली उसे काफी सुनाती है। तारा सिंह की ताई उसे बताती है कि कल जीत का बर्थडे है और तारा सिंह को ये बात याद भी नहीं थी। जीत कहता है कि अब वो उसका बर्थडे नहीं बनाएगा। अब अगले दिन जीत के बर्थडे पार्टी के दौरान तारा सिंह जीत को एक न्यू बाइक गिफ्ट करता है और इसके बाद जीत पढ़ाई करने के लिए चंडीगढ़ चला जाता है। अब एक महीने बाद तारा सिंह को कर्नल देवेंद्र रावत की कॉल आती है। बॉर्डर पर पाकिस्तानी आर्मी ने हमला कर दिया था और एक जगह इंडियन आर्मी के फौजी फंस गए थे। उन इंडियन आर्मी के सोल्जर्स के पास एम्यूनेशन खत्म हो चुकी थी, इसीलिए उन तक एम्यूनेशन पहुंचाने का जिम्मा तारा सिंह को दिया जाता है। तारा सिंह अपने कुछ साथी ट्रक ड्राइवर्स के साथ एम्यूनेशन को अपने ट्रक में भरता है और भारी गोलाबारी के बीच से गुजरता हुआ ये एम्यूनेशन इंडियन आर्मी के सोल्जर्स तक पहुंचाता है। तारा सिंह वहां दुश्मनों की कई गाड़ियों को तहस नहस कर देता है और पाकिस्तानी आर्मी का उस एरिया पर कब्जा करने का प्लान फेल कर देता है। पाकिस्तानी साइड से उनका मेजर हामिद इकबाल वहां आता है और वो तारा सिंह को पहचान लेता है। हामिद इकबाल तारा सिंह को पकड़ना चाहता था, इसलिए वो अपने फौजियों को पीछे हटने को कहता है ताकि इंडियन आर्मी भी उनका पीछा करते हुए पाकिस्तान की टेरिटरी में आ जाए। जब तारा सिंह और कुछ इंडियन फौजी पाकिस्तान की टेरिटरी में आ जाते हैं तब तारा सिंह के पास एक आरपीजी फटता है और हामिद इकबाल का प्लान सक्सेसफुल हो जाता है। इसके बाद हम सकीना और जीत को देखते हैं जो देवेंद्र रावत से मिलने के लिए जाते हैं। इन्हें पता चलता है कि तारा सिंह लड़ाई के दौरान पाकिस्तान के एरिया में मौजूद था और अब सात लोगों के साथ पाकिस्तान के कब्जे में है। वहीं पाकिस्तान की गवर्नमेंट कहती है कि उनके पास कोई भी सात लोग नहीं है, ये सातों लोग या तो मारे जा चुके हैं या लापता हैं। सकीना और जीत इंडिया के रक्षा मंत्री के पास भी जाते हैं और उनसे तारा सिंह को छुड़वाने में मदद मांगते हैं। तारा सिंह की चिंता में सकीना काफी बीमार हो जाती है। जीत को उसके घर में लाहौर में रहने वाले गुलखान के लेटर मिलते हैं। गुलखान तारा सिंह का बहुत अच्छा दोस्त था, जिसने पहले भी तारा सिंह की पाकिस्तान में काफी मदद की थी। जीत एक फेक पासपोर्ट बनाता है और पाकिस्तान चला जाता है ताकि वो तारा सिंह को छुड़ा सके। पाकिस्तान में पहुंचकर इन सभी लोगों के पासपोर्ट को चेक किया जाता है, क्योंकि उस टाइम इंडिया से काफी जासूस पाकिस्तान जा रहे थे। पाकिस्तान में पुलिस वाले इंडिया से आए इन लोगों के पासपोर्ट चेक करते हैं और ये लोग लखनऊ के वाहिद खान नाम के आदमी से पूछताछ करते हैं। पाकिस्तानी पुलिस वाहिद खान से पूछती है कि इंडिया के लोग तुम्हारे साथ कैसा सलूक करते हैं। वाहिद खान कहता है कि लखनऊ में काफ़ी खुशहाली है और उन्हें इंडिया में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये सुनकर पाकिस्तान के पुलिस वाले काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं और वाहिद खान की काफ़ी पिटाई करते हैं। इसके बाद जीत का पासपोर्ट चेक किया जाता है। जीत के पास पाकिस्तानी पासपोर्ट था और उसका नाम अशफाक था। जीत कहता है कि वो पाकिस्तान में मुल्तान से है और वो अपने मामा से मिलने हिंदुस्तान गया था। पुलिस वाला जीत से पूछता है कि हिंदुस्तान में लोग पाकिस्तान के बारे में क्या कहते हैं। जीत कहता है कि हिंदुस्तानी लोग पाकिस्तानी आर्मी को अपने सामने चूजा समझते हैं। ये सुनकर पुलिस वाला बहुत गुस्सा होता है और जीत को बताता है कि अभी हमने टिकरी के पास हामिद इकबाल की कमांड में इंडिया के कई लोगों को मारा है, अगर इस बार जंग छिड़ी तो हम इंडिया को बर्बाद कर देंगे। जीत को वहीं पर आईएसआई का एक ऑफिसर देख लेता है और उसे जीत पर शक हो जाता है। आईएसआई के इस ऑफिसर का नाम था अनवर अली। वो पुलिस वालों के पास जाता है और उनसे जीत के पासपोर्ट की कॉपी मांगता है और जीत भी ये सब देख लेता है। जीत अब लाहौर में गुलखान के पास जाता है और उससे अपने पापा के बारे में पूछता है। गुलखान बताता है कि उसे खबर मिली है कि पठानकोट से कुछ फौजियों और ट्रक ड्राइवर्स को पकड़ा गया है और उन्हें पाकिस्तान में कोट लखपत जेल में रखा गया है। जीत अपने छोटे नाना यानी अशरफ अली के छोटे भाई की हेल्प से कोट लखपत जेल का मैप निकलवा लेता है और उसे पता चलता है कि तारा सिंह और बाकी के लोगों को जेल में एक सीक्रेट जगह पर रखा गया है, जहां ना तो ह्यूमन राइट्स और ना ही रेड क्रॉस वाले जा सकते हैं। जीत ये सारी इन्फॉर्मेशन लेटर्स के जरिए सकीना तक भी पहुंचा देता है। इसके बाद हम एक लाहौर के फेमस होटल को देखते हैं जिसके मालिक का नाम था कुर्बान खान। उन्हें अपने होटल में बिरयानी बनाने के लिए एक शेफ की ज़रूरत थी। इस होटल के मालिक कुर्बान खान के लिंक आईएसआई और आर्मी के साथ थे, इसलिए जीत यहाँ पर नौकरी करना चाहता था ताकि वो तारा सिंह के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जुटा सके। जीत गुलखान के साथ इस होटल में आता है। इसके बाद हम कुर्बान खान की बेटी मुस्कान को देखते हैं जो राजेश खन्ना की बहुत बड़ी फ़ैन थी। वो राजेश खन्ना का एक पोस्टर लेकर होटल में आती है और मुस्कान के पिता उससे कहते हैं कि अभी गुलखान एक बावर्ची को लेकर आएगा, तुम उससे बिरयानी बनवाना और अगर उसकी बनाई बिरयानी तुम्हें पसंद आए तो तुम उसे काम पर भी रख लेना। तभी मुस्कान देखती है कि वहाँ आईएसआई के अनवर अली ने कुछ फोटोज़ को रखा है। ये फोटोज़ इंडिया से आए जासूसों की थी। मुस्कान के पिता उसे ये फोटोज़ सामने लगाने को कहते हैं। जीत को अनवर अली देख चुका था और उसे ये भी पता था कि उसकी भी फोटो इन फोटोज़ में है, इसीलिए जीत खुद को बचाने के लिए राजेश खन्ना जैसा एक चश्मा और एक टोपी पहनता है और मुस्कान के पास बात करने के लिए चला जाता है। जीत ने मुस्कान को राजेश खन्ना के बारे में बात करते हुए सुना था। गुलखान मुस्कान से कहता है कि ये अशफाक है जो बहुत अच्छी बिरयानी बनाता है। मुस्कान जीत को देखकर उसे पसंद करने लगती है और मुस्कान जीत को बिरयानी बनाने को कहती है। जीत मुस्कान को बताता है कि वो एक्टर बनना चाहता है, बस वो अपना खर्चा निकालने के लिए नौकरी करना चाहता है। इसके बाद जीत धीरे धीरे अच्छी बिरयानी बनाना सीख लेता है और मुस्कान भी उससे प्यार करने लगती है। जीत सकीना को लेटर्स के जरिए बताता है कि वो तारा सिंह को जल्द ही जेल से छुड़वा कर वापस हिंदुस्तान ले जाएगा। अब ईद के दिन जीत मुस्कान के साथ कोट लखपत जेल में जाकर बिरयानी बांटने का प्लान करता है। तभी मुस्कान जीत को बताती है कि वो ईद के दिन अपने पिता से कहेगी कि वो जीत के साथ शादी करना चाहती है। जीत गुलखान को ये बात बताता है कि मुस्कान उससे शादी करना चाहती है और ये बात वो अपने पिता को बताने वाली है। तभी मुस्कान वहां आकर जीत की बातें सुन लेती है। जीत मुस्कान को सब कुछ सच सच बता देता है कि उसका असली नाम चरणजीत सिंह है और वो हिंदुस्तान से अपने पिता तारा सिंह को छुड़वाने आया है। जीत उसे ये भी कहता है कि अगर वो चाहे तो पुलिस को सब कुछ बता सकती है।
मुस्कान कहती है कि अगर तुम जासूस नहीं हो तो मैं तुम्हारी पूरी तरह से मदद करूंगी ताकि तुम तारा सिंह को जेल से छुड़वा सको। जीत कहता है कि वो कोई जासूस नहीं है और मुस्कान अब उसकी हेल्प करने को तैयार हो जाती है। अब ईद वाले दिन जीत और मुस्कान बिरयानी लेकर कोट लखपत जेल में जाते हैं और वहां कैदियों को बिरयानी खिलाते हैं। जेल में हामिद इकबाल अपने बेटे को लेकर आता है और वो इंडिया के फौजियों को जेल से बाहर निकालने को कहता है ताकि वो अपने बेटे को दिखा सके कि हिंदुस्तानी फौजी कैसे दिखते हैं। जीत बिरयानी का एक डिब्बा लेकर हामिद इकबाल के पास जाता है और वो देखता है कि तारा सिंह इन कैदियों में नहीं है। तभी हामिद इकबाल कहता है कि सातवां कैदी कहाँ है। जेलर कहता है कि हमने उस सरदार को अलग से सेल में बंद कर रखा है क्योंकि कुछ दिन पहले उसने कुछ बवाल किया था। ये सुनकर जीत को यकीन हो जाता है कि ये तारा सिंह की बात कर रहे हैं और वहीं अनवर अली मुस्कान और उसकी फैमिली को पकड़ लेता है क्योंकि उन्होंने हिंदुस्तान से आए जीत को काम पर रखा था। जीत जेल में गार्ड्स को मारकर उस सेल तक पहुंच जाता है जहां पर तारा सिंह बंद था। जीत देखता है कि वहां पर तारा सिंह नहीं है बल्कि कोई दूसरा आदमी था जो तारा सिंह का ही साथी ट्रक ड्राइवर था। वो आदमी जीत को बताता है कि तारा सिंह युद्ध के दौरान एक ब्लास्ट में उड़कर नदी में बह गया था और तारा सिंह कभी पाकिस्तान के कब्जे में था ही नहीं। इसी टाइम तारा सिंह भी इंडिया में अपने घर आ जाता है। तारा सिंह बताता है कि वो पानी में बह गया था और कुछ लोकल लोगों ने उसे बचाकर हॉस्पिटल पहुंचाया था। तारा सिंह के सर पर चोट लगी थी जिससे वो कोमा में चला गया था, इसीलिए इतने दिनों तक वो अपनी कोई भी खबर परिवार तक नहीं पहुंचा पाया था। सकीना तारा को बताती है कि जीत उसे ढूंढता हुआ पाकिस्तान चला गया है। ये सुनकर तारा सिंह बहुत गुस्सा होता है और वो कहता है कि वो भी पाकिस्तान जाएगा और जीत को वापस लेकर आएगा। इसके बाद हम देखते हैं कि तारा सिंह पाकिस्तान पहुंच चुका है और लाहौर की तरफ जा रहा है। लाहौर में चारों तरफ इंडिया के खिलाफ नारे लग रहे थे। तारा सिंह सीधा गुलखान के घर जाता है और उसे पता चलता है कि गुलखान तो पुलिस के डर से भाग चुका है। तारा सिंह गुलखान के बच्चों को कुछ पैसे देकर वहां से चला जाता है। तारा सिंह को वहां पर सकीना के चाचा देख लेते हैं और उसे गुलखान के पास ले जाते हैं जो पुलिस के डर से छुप कर बैठा था। गुलखान उसे सब कुछ बताता है कि कैसे जीत तारा को ढूंढते हुए पाकिस्तान आया और कैसे वो कोट लखपत जेल में बंद है। जेल में हामिद इकबाल जीत को टॉर्चर करता है और उससे कहता है कि उसे पता है कि तारा सिंह उसे बचाने के लिए जरूर आएगा और फिर वो दोनों बाप बेटे को मार डालेगा। तारा सिंह को कहीं से खबर मिलती है कि इस दिन जीत को सबके सामने मौत की सजा दी जाएगी। अगले दिन जीत को सबके सामने लाया जाता है और एक मौलवी कहता है कि ये लड़का एक जासूस है जो नकली पासपोर्ट और वीज़ा बनाकर पाकिस्तान में आया है। इसने नकली मुसलमान बनकर मुस्कान के साथ जबरदस्ती की है और ये इस्लाम का दुश्मन है। वहीं हमें बताया जाता है कि एक दिन पहले हामिद इकबाल ने मुस्कान को डराकर ये गवाही देने को कहा था कि जीत ने उसके साथ जबरदस्ती की है। मुस्कान पहले तो मना करती है पर हामिद इकबाल उसके चाचा को गोली मारता है तो मुस्कान डरकर जीत के खिलाफ झूठी गवाही देने को तैयार हो जाती है। मुस्कान सभी के सामने ये कबूल करती है कि जीत एक जासूस है और उसने मुस्कान की इज्जत लूटी है। ये सुनकर लोग जीत पर पत्थर मारने लगते हैं और हामिद इकबाल इंडिया और हिंदुओं के खिलाफ कुछ बातें करता है। हामिद इकबाल जीत को तोप के सामने बांधने को कहता है पर तभी तारा सिंह वहां आता है और हामिद इकबाल से कहता है कि उसके बेटे को छोड़ दिया जाए, उसकी लड़ाई तो सिर्फ तारा सिंह से है। हामिद इकबाल कहता है कि उसकी लड़ाई सभी हिंदुस्तानियों से है।
और वो हिंदुस्तान के मुसलमानों को तुमसे आज़ादी दिलवाएगा, क्योंकि तुमने मुसलमानों पर काफ़ी जुर्म किए हैं। तारा सिंह कहता है कि हिंदुस्तान तो सभी धर्मों के लोगों का है, हिंदुस्तान की आज़ादी में सभी धर्मों के लोगों ने खून बहाया था। हामिद इकबाल कहता है कि तुमने ईस्ट पाकिस्तान यानी बांग्लादेश में मुक्ति वाहिनी सेना बनाई है जो हमारे कई लोगों को मार रही है। तारा सिंह कहता है कि हमने ऐसी कोई भी सेना नहीं बनाई, तुम्हारी आर्मी ने तीस लाख बंगाली मुसलमानों को मारा है और उनकी औरतों की इज्जत लूटी है, ये लोग तुमसे परेशान हैं। तारा सिंह ये भी कहता है कि अगर तुम लोगों ने अपनी हरकतें नहीं सुधारी तो आने वाले कुछ साल में तुम लोग कटोरा लेकर पूरी दुनिया से भीख मांगोगे और तुम्हें कोई भी भीख देने को तैयार नहीं होगा। हामिद इकबाल अब तारा सिंह को भी तोप के सामने बांधने को कहता है, पर तभी भीड़ से तारा सिंह का आदमी बम फेंकता है जिससे वहां पर भगदड़ मच जाती है और तारा सिंह मौका पाकर जीत को छुड़ा लेता है। अब तारा सिंह और जीत मिलकर कई पाकिस्तानी फौजियों को मारते हैं। कुछ देर बाद भगदड़ की वजह से दोनों अलग हो जाते हैं। जीत को हामिद इकबाल के आदमी पकड़ लेते हैं और वो तारा सिंह को सामने आने को कहते हैं। तारा सिंह हामिद इकबाल के बेटे को पकड़कर सामने आता है। हामिद इकबाल जीत को जाने देता है और तारा सिंह हामिद इकबाल के बेटे को छोड़ देता है। तारा सिंह और जीत एक गाड़ी में बैठकर वहां से सेफली भाग जाते हैं। इसके बाद हम पाकिस्तानी आर्मी के हेड ऑफिस को देखते हैं, जहां पाकिस्तान आर्मी के जनरल हामिद इकबाल को डांट रहे थे। हामिद इकबाल की वजह से पाकिस्तान की सारी दुनिया में बेइज्जती हो रही थी। जनरल हामिद इकबाल को बहत्तर घंटों का टाइम देता है। अगर बहत्तर घंटों के अंदर हामिद इकबाल ने तारा सिंह को नहीं पकड़ा तो उसे भी अशरफ अली की तरह फांसी दे दी जाएगी। पुलिस अब लाहौर को चारों तरफ से सील कर देती है। गुलखान तारा सिंह को ये बात बताता है कि अब लाहौर से भागना मुश्किल है। तभी पुलिस वहां आ जाती है और तारा सिंह को सरेंडर करने को कहती है, पर तारा सिंह और जीत पुलिस से बचकर वहां से भाग जाते हैं। पुलिस इन दोनों का पीछा करती है। तारा सिंह सभी पुलिस वालों को मारकर भाग जाता है। कुछ देर बाद इन्हें कुछ और पुलिस वाले मिलते हैं। ये दोनों एक ट्रक पर बैठकर जा रहे थे, तभी इन पर कुछ और पुलिस वाले आरपीजी फायर करते हैं। इस ब्लास्ट से जीत ट्रक से गिरकर सीधा ट्रेन के अंदर गिरता है और तारा जमीन पर। इस तरह से ये दोनों बिछड़ जाते हैं। अगले दिन जीत एक पुलिस वाले से सुनता है कि तारा सिंह को पंजाब यूनिवर्सिटी के पास देखा गया है, पर तभी उसे एक आदमी पहचान लेता है और उसके पीछे पुलिस वाले लग जाते हैं। वहीं तारा सिंह आईएसआई के ऑफिस में जाता है और अनवर अली और उसके साथियों को मार डालता है। तारा सिंह को अनवर अली से पता चलता है कि जीत मुस्लिमपुरा नाम की जगह पर देखा गया है। मरने से पहले अनवर अली मौलानाओं के आदमियों को ऑर्डर देता है कि वो सभी लोग मिलकर तारा सिंह और जीत को मार डालें। जीत पुलिस वालों से लड़ता हुआ पंजाब यूनिवर्सिटी के पास जाने लगता है और तारा सिंह के पीछे मौलाना के आदमी पड़ जाते हैं। जीत एक घर में छिप जाता है और उस घर की मालकिन उसे देख लेती है। वहीं तारा सिंह को एक हैंडपंप दिखाई देता है जिसे वो गदर के पहले पार्ट की तरह उखाड़ देता है और सभी लोग ये देखकर डरकर भाग जाते हैं। जीत जिस घर में छिप रहा था उस घर की मालकिन जीत से कहती है कि उसने घर के सारे दरवाजे लॉक कर दिए हैं, इसलिए उसे अब छुपने की कोई जरूरत नहीं है। वो औरत जीत को खाना भी देती है। जीत उस औरत से पूछता है कि वो एक हिंदुस्तानी है और वो आखिर उसकी मदद क्यों कर रही है। वो औरत कहती है कि उसे उसकी कहानी पता है। वो बेशक एक हिंदुस्तानी है, लेकिन वो अपने पिता को जेल से छुड़वाने के लिए पाकिस्तान आया है। औरत कहती है कि अगर तुम्हें कभी भी मौका मिले तो तुम भी किसी ज़रूरतमंद पाकिस्तानी की मदद कर लेना।
तुम्हें काफ़ी अच्छा लगेगा। औरत जीत को खाना देती है और जीत उस औरत को अपनी मौसी कहकर वहां से चला जाता है। जीत के मुताबिक पाकिस्तान उसके नानी का घर है, इसलिए वो उसकी मौसी हुई। बाहर निकलते ही जीत को कोई गोली मारता है और जीत बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। कुछ देर बाद तारा सिंह उसी जगह पर आता है और वहां उसे जीत का लॉकेट मिलता है, पर जीत उसे आसपास कहीं नहीं दिखाई देता। जीत को ढूंढते ढूंढते तारा सिंह गाना गाने लगता है और थोड़ी देर बाद ये दोनों आपस में मिल जाते हैं। अब फरीद और उसके पिता कुर्बान खान एक लोकल की मदद से तारा सिंह और जीत को बॉर्डर पर छोड़ने के लिए जाते हैं। कुर्बान खान यानी मुस्कान के पिता तारा सिंह से कहते हैं कि वो मुस्कान को भी अपने साथ हिंदुस्तान ले जाए। कुर्बान कहता है कि वो उसकी फैमिली के साथ बलूचिस्तान चला जाएगा। ये तीनों एक दूसरी गाड़ी में बैठकर बॉर्डर की ओर जाने लगते हैं और कुर्बान की फैमिली एक अलग गाड़ी में बैठकर बलूचिस्तान की ओर निकल जाते हैं। कुछ दूर चलने के बाद इनकी गाड़ी के ड्राइवर को पाकिस्तान आर्मी शूट कर देती है और ये तीनों गाड़ी से निकलकर जंगल की तरफ भाग जाते हैं। जंगल में हामिद इकबाल हेलीकॉप्टर से माइक के जरिए तारा सिंह को बताता है कि उसने मुस्कान की फैमिली को पकड़ लिया है। हामिद इकबाल मुस्कान के भाई फरीद को हेलीकॉप्टर से नीचे फेंक कर मार डालता है और तारा सिंह को सामने आने को कहता है, नहीं तो वो बाकी के लोगों को भी मारने की धमकी देता है। तारा सिंह सामने आकर सरेंडर कर देता है। अगले दिन हामिद इकबाल तारा सिंह, जीत और मुस्कान को एक पोल के साथ बांध देता है। हामिद इकबाल कैमरा ऑन करवाता है और तारा सिंह को हिंदुस्तान मुर्दाबाद बोलने को कहता है। इस पर जीत हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाता है। मौका पाकर तारा सिंह उसी पोल को तोड़ देता है जिस पर वो बंधा था और हामिद इकबाल के फौजियों को मारने लगता है। तारा सिंह हामिद इकबाल को भी पकड़ लेता है और उसकी खूब पिटाई करता है। इसी दौरान जीत और मुस्कान भी छूटकर भागने लगते हैं। पाकिस्तान आर्मी के कुछ लोग तारा सिंह की भागने में मदद करते हैं। हामिद इकबाल अपने टैंक से तारा सिंह के टैंक का पीछा करता है और ये लोग इंडिया के बॉर्डर के अंदर आ जाते हैं, जहां इंडियन आर्मी ने चारों तरफ से घेर लेती है। पाकिस्तानी आर्मी के जवान खुद को घिरा हुआ पाकर अपने हथियार फेंक देते हैं। हामिद इकबाल देवेंद्र रावत के पास जाता है और उसे अरेस्ट करने को कहता है ताकि तारा सिंह उसे जान से न मारे। वो कहता है कि तुम और तारा सिंह खुद ही अपनी लड़ाई लड़ोगे और हम बीच में नहीं आएंगे। तारा सिंह एक तलवार लेता है और जीत और मुस्कान को हामिद इकबाल के सामने रखता है। तारा सिंह हामिद इकबाल को भगवत गीता और कुरान शरीफ में से किसी एक को चुनने को कहता है। हामिद इकबाल डर कर भगवत गीता को चुनता है। इस पर तारा सिंह उसे बहुत मारता है और कहता है कि तुम्हें दोनों को चुनना चाहिए था, क्योंकि एक अच्छे इंसान की नज़र में सभी धर्म बराबर होने चाहिए। ये बोलकर तारा सिंह जीत और मुस्कान को लेकर वहां से जाने लगता है और मौका पाकर हामिद इकबाल एक गन उठा लेता है। गन उठाते ही इंडियन आर्मी के फौजी हामिद इकबाल को मार डालते हैं और इसके बाद पाकिस्तानी आर्मी के जवान भी हामिद इकबाल की डेड बॉडी पर गोलियां मारते हैं। देवेंद्र रावत तारा सिंह को कहते हैं कि आप चाहते थे कि आपका बेटा आर्मी ऑफिसर बने, मुझे लगता है कि आर्मी ऑफिसर बनने के लिए तैयार है। और इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन देखना पसंद है तो आप मेरी बाकी की वीडियोज़ भी देख सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।